दोस्तों, आज हम इलेक्ट्रिकल के एक ऐसे सवाल पे बात करने वाले हैं जो कि आपसे इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू में पूछे जाने के काफी ज्यादा चांस होते हैं। सवाल आपसे यह पूछा जाता है कि आखिरकार इंडस्ट्री में normal fuse की बजाय HRC fuse का इस्तेमाल ज्यादा क्यों किया जाता है। तो आज के इस video के अंदर मैं आपको इसी सवाल का जवाब देने वाला हूँ। इसी के साथ में इसी video के अंदर मैं आप सभी को एक काफी अच्छी अपडेट देना चाहता हूँ जो कि आपको आपके इलेक्ट्रिकल के कैरियर में काफी बड़ी ग्रोथ देने में मदद करेगी। तो चलिए video को बिना देरी करे स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, video के स्टार्टिंग में सबसे पहली चीज तो आपको यह पता होनी चाहिए कि आखिरकार HRC fuse का नाम क्या होता है, मतलब इसकी full form क्या होती है। तो HRC की अगर आप full form की बात करो तो इसमें H का मतलब होता है हाई, R का मतलब होता है रैप्चरिंग और C का मतलब होता है कैपेसिटी, मतलब हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज। अब आखिरकार इस हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी का मतलब क्या है ये भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो दोस्तों, हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी का मतलब यहाँ पे सिंपल सा होता है कि जो ये हमारे HRC fuse होता है ना, यह हमारे ऐसा जो भी सर्किट जिसके अंदर काफी ज्यादा हाई करंट फ्लो हो रहा है या फिर कहीं पर काफी बड़ी मात्रा में करंट फ्लो हो जाता है फॉल्ट की कंडीशन में, तो यह उस कंडीशन को भी आसानी से रैप्चरिंग कर देगा। रैप्चरिंग का मतलब होता है उस समय जो सर्किट हमारा बना हुआ है उस सर्किट को यह फ्यूज हमारा आसानी से सेफली ब्रेक कर देगा। और आप सभी को पता भी है कि फ्यूज का काम क्या होता है। फ्यूज का हमारा काम यही होता है कि हमारा जब भी फॉल्ट आए तो हमारी जो भी पावर सोर्स है उस पावर सोर्स को हमारे लोड से डिस्कनेक्ट करना हमारा फ्यूज का काम होता है। तो हमारा जो ये HRC fuse होता है यह हमारा हाई करंट की कंडीशन में जहाँ पे काफी बड़े लोड लग रहे हैं वहां पे भी सेफली फॉल्ट की कंडीशन में हमारे सर्किट को ओपन कर देता है। तो उम्मीद है आगे से आप हमेशा ध्यान रखेंगे कि HRC fuse के अंदर हाई रैप्चरिंग कैपेसिटी का मतलब क्या होता है। चलिए दोस्तों, अब हम आगे जानते हैं कि आखिरकार HRC fuse को इंडस्ट्री में इतना ज्यादा क्यों लगाया जाता है, जबकि हम यहाँ पर एक normal fuse भी तो लगा सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, वैसे तो HRC fuse लगाने के पीछे कई सारे रीजन बताए जा सकते हैं, आपको 5 से 10 रीजन भी बताए जा सकते हैं, लेकिन जब भी आपसे इंटरव्यू में पूछा जाए तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही रीजन बताना है जो कि HRC fuse के पॉपुलर होने का मेन रीजन है। तो आखिरकार ये मेन रीजन क्या है? तो दोस्तों, जैसे कि हमारा जो भी कोई सर्किट ब्रेकर होता है या हमारा कोई भी एक फ्यूज होता है, उन सभी के साथ में हमें कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं। फीचर्स का मतलब क्या हुआ, जैसे कि अगर आप आपकी एमसीबी को देखोगे तो एमसीबी हमें क्या प्रोटेक्शन देती है, एमसीबी देती है हमें ओवरलोड से प्रोटेक्शन, शॉर्ट सर्किट से प्रोटेक्शन। लेकिन वहीं अगर आप आरसीसीबी को देखोगे तो आरसीसीबी हमें प्रोटेक्शन देती है रेसिडुअल करंट से, मतलब अनवांटेड करंट से, जैसे कि अर्थ लीकेज से, इन सब चीजों से हमें आरसीसीबी प्रोटेक्शन देती है। इसी तरीके से दोस्तों जो हमारा HRC fuse होता है ना, इस HRC fuse के अंदर भी आपको एक एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलता है। उसी फीचर की वजह से ही इसका इस्तेमाल ही इंडस्ट्री में मैक्सिमम तरीके से किया जाता है, हमेशा पावर सर्किट में। अब इतना ज्यादा इस्तेमाल क्यों किया जाता है इसका इंडस्ट्री में पावर सर्किट में, तो इसके पीछे एक सिंपल सा रीजन है, वो है inverse time current characteristics. अब आप में से कई लोगों के मन में यही सवाल आ रहा होगा कि आखिरकार ये inverse time current characteristics का मतलब क्या है। तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले तो एक बार बता दूं कि हमारे जितने भी टाइप के फ्यूज होते हैं, चाहे HRC fuse की बात करो, चाहे हमारी cartridge fuse, ग्लास फ्यूज, किसी भी फ्यूज की आप बात करो, डीओ फ्यूज, सभी फ्यूज से हमें सिर्फ दो ही प्रोटेक्शन मिलती है।
एक होती है हमारी शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन, एक होती है हमारी ओवरलोड प्रोटेक्शन। लेकिन दोस्तों जो ये फ्यूज हमें ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट के प्रोटेक्शन तो देते हैं, लेकिन ये प्रोटेक्शन कितनी बेहतर है, कितना ज़्यादा हमारे इक्विपमेंट के लिए सेफ है, कितने जल्दी ये हमारे सर्किट को ब्रेक कर देते हैं, वही हमारे अलग अलग टाइप के फ्यूज की विशेषता होती है। अब यहीं पर जब हमारे HRC fuse की बात होती है तो इसके अंदर एक विशेषता ये होती है कि इसके साथ में आपको इन्वर्स टाइम करंट कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलती है। इसको सिंपल सी लाइन में अगर मैं आपको समझाऊं तो इसका मतलब सिंपल सा ये होता है कि HRC fuse जो होता है एक काफी ज्यादा स्मार्ट फ्यूज आप बोल लीजिए कि ये काफी ज्यादा समझदार है। इसमें समझदारी क्या है, तो समझदारी इसमें यह है कि ये हमारा जो करंट है उस करंट के हिसाब से ही बिहेव करता है। मतलब कि अगर ऐसी कंडीशन आई कि हमने कोई मोटर चला रखी है और इस मोटर में एकदम से सडन काफी ज्यादा अमाउंट में करंट फ्लो होने लग गया, मतलब जो मोटर हमारी सिर्फ 10 एम्पियर करंट लेनी चाहिए वो किसी कारणवश इसके अंदर शॉर्ट सर्किट हो गया और वो 500-600 एम्पियर करंट लेने लग गई, तो ये काफी ज्यादा बड़ा करंट है। तो उस समय ये जो हमारा स्मार्ट फ्यूज है, मतलब हमारा जो HRC fuse है, ये हमारा काफी जल्दी काफी फास्ट तरीके से रिस्पॉन्स करेगा और हमारे सर्किट को ओपन कर देगा, हमारे सर्किट को ब्रेक कर देगा। लेकिन वहीं दूसरी कंडीशन में अगर हमारी जो यह मोटर है जिसका रेटेड करंट 10 एम्पियर है, इसमें से 10 एम्पियर की बजाय हमारे थोड़ा सा ज्यादा करंट फ्लो होने लग गया, 15 एम्पियर फ्लो होने लग गया, 12 एम्पियर करंट फ्लो होने लग गया, तो उस केस में हमारा जो HRC fuse होगा ना, ये थोड़ी देर के लिए वेट करेगा, ये देखेगा कि हमारा जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा करंट फ्लो हो रहा है, क्या ये एक्स्ट्रा करंट कुछ समय तक फ्लो हो रहा है या फिर ये किसी टेम्परेरी रीजन की वजह से फ्लो हो रहा है। टेम्परेरी रीजन क्या हो सकते हैं, तो टेम्परेरी रीजन कई सारे हो सकते हैं। जैसे कि आपने किसी मोटर को चलाया तो हो सकता है हमारी जो मोटर है उस मोटर पे सडन किसी कारणवश थोड़ा ज्यादा लोड जोड़ दिया, जैसे कि कोई कन्वेयर बेल्ट है तो कन्वेयर बेल्ट पे हो सकता है कि एकदम से ज्यादा सामान रखने आ गया या फिर एकदम से सामान फेंका किसी ने तो हमारी मोटर पे लोड पड़ गया, तो मोटर ने कुछ मिली सेकेंड या कुछ सेकंड तक हमारा ज्यादा करंट ले लिया। तो ये सब जो कंडीशन होती है एक टेम्पररी कंडीशन होती है। तो हमारा जो HRC fuse होता है ये इस टेम्पररी कंडीशन को सेंस करता है। इसके अलावा अगर मैं आपको और बताऊं तो जब हम किसी मोटर को स्टार्ट करते हैं तो आप सभी को पता है मोटर का अगर रेटेड करंट 10 एम्पियर है तो मोटर स्टार्टिंग के कुछ सेकंड तक, कुछ मिली सेकंड तक 50 एम्पियर तक भी जाती है और फिर बाद में कुछ सेकंड तक वो 15 एम्पियर, 20 एम्पियर, फिर धीरे धीरे करके वो हमारा 10 एम्पियर तक आती है। तो ये जो स्टार्टिंग की कंडीशन होती है जिसे इंडस्ट करंट बोलते हैं, हमारा HRC fuse उस कंडीशन को भी सेंस कर लेता है। मतलब कभी थोड़ा सा ज्यादा अगर करंट फ्लो हुआ, 10 एम्पियर का अगर फ्यूज लग रहा है और 10 एम्पियर से थोड़ा सा ज्यादा जैसे 15 एम्पियर 20 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है, तो उस केस में HRC fuse थोड़ा सा समय लेगा, देखेगा कहीं हमारा जो करंट है वो वापस लिमिट पे तो नहीं आ रहा, और अगर कुछ समय तक लिमिट में नहीं आता तो ये तुरंत एक्शन ले लेता है और हमारे सर्किट को ओपन कर देता है। लेकिन वहीं अगर आप इस जगह एक normal fuse की बात करोगे तो normal fuse के केस में क्या है, अगर हमारा 10 एम्पियर करंट फ्लो हो रहा है तो जैसे 11 एम्पियर करंट हुआ ना वो हमारा फ्यूज ओपन कर देगा सर्किट को। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम होती है normal fuse के अंदर, क्योंकि कई सारी ऐसी कंडीशन होती है जिस कंडीशन में हमारे जो लोड है वो लोड थोड़ा ज्यादा करंट ले सकता है।
लेकिन HRC fuse की खास बात यही है कि अगर थोड़ा सा एक्स्ट्रा करंट फ्लो हुआ तो हमारे थोड़े समय के लिए वेट करेगा, लेकिन अगर एकदम से सडन करंट फ्लो हुआ, जैसे कि हमारा शॉर्ट सर्किट हो गया 500 एम्पियर 700 एम्पियर करंट फ्लो हुआ, तो ये उस केस में हमारा जो एक नॉर्मल फ्यूज है ना, उस नॉर्मल फ्यूज के भी अपेक्षा में जल्दी हमारे सर्किट को ओपन कर देगा। तो इसी चीज को हम क्या बोलते हैं, इनवर्स टाइम करंट कैरेक्टरिस्टिक्स। और इसी फीचर की वजह से, inverse time current characteristics features की वजह से ही HRC fuse को इंडस्ट्री में मोस्टली लगाया जाता है। तो उम्मीद है दोस्तों अब आपको क्लियर हो गया होगा कि HRC fuse को इंडस्ट्री में क्यों लगाया जाता है। अब जाते जाते मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि यह वीडियो के बीच में ही आपको एक ऐसी बात बताई जाएगी जिससे आपके इलेक्ट्रिकल कैरियर में काफी अच्छी ग्रोथ आपको मिले, जिससे ऑलरेडी कई सारे लोगों ने बेनिफिट भी उठाया है। मैं बात करने वाला हूं दोस्तों हमारे पीएलसी के कोर्स को लेकर। आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं जिनको अभी हमारे पीएलसी के कोर्स के बारे में नहीं पता है, तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि कुछ दिनों पहले ही मैंने एक पीएलसी के कोर्स को लॉन्च किया है। यह कोर्स उन सभी लोगों को ध्यान में रखकर बनाया है जो कि किसी इंडस्ट्री में इलेक्ट्रिशियन है या फिर एक इलेक्ट्रिशियन हेल्पर भी है, लेकिन वो पीएलसी को सीखना चाहते हैं और अपने कैरियर में ग्रोथ पाना चाहते हैं। तो अगर आप भी इनमें से कोई है और आप चाहते हैं पीएलसी सीखना, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि पीएलसी सीखना काफी ज्यादा आसान है। इसके लिए आपको सिर्फ मेरे पे भरोसा करके एक बार हमारी एप्लीकेशन Electricaldost को इंस्टॉल कर लेना है। एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते ही आपके सामने हमारा कोर्स आ जाएगा, जिसमें आपको लिखा हुआ दिखेगा पीएलसी सीखे बिल्कुल जीरो से। आपको उस पर क्लिक कर लेना है और बाय नाउ पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा कि आप गूगल से हमारी इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर सकते हैं। आप सिंपली आपकी जीमेल आईडी को सेलेक्ट करके लॉगिन कीजिए और नेक्स्ट आपके सामने पेमेंट का पेज आ जाएगा, जहां पर आपको यह कोर्स हजार रुपए में मतलब नौ सौ निन्यानवे रुपए में देखने को मिलेगा। लेकिन अभी स्टार्टिंग के समय कुछ लोगों के लिए जो मेरी वीडियोस को रेगुलर देखते हैं उन सभी के लिए मैंने एक एक्स्ट्रा कूपन कोड जनरेट किया है। आपको सिंपली नौ सौ निन्यानवे पे नहीं करने हैं, आपको कूपन कोड में ई डी सेवेंटी लिख देना है और आपको जो कोर्स एक हजार रुपए का है, इस कोर्स को आप सिर्फ टू नाइनटी नाइन रुपीज में ही बाय कर सकते हैं। और दोस्तों जब एक बार आप इस कोर्स को बाय करके कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद में आपको पीएलसी का जो सर्टिफिकेट है कि आपने इस कोर्स को कंप्लीट कर लिया है, वो आपके मेल पर भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप भी आज से पहले सोच रहे थे कि पीएलसी सीखना काफी ज्यादा मुश्किल है, तो मैं आपको गारंटी देता हूं एक बार आप हमारे इस कोर्स को बाय करके देखिए, आगे से आपको पीएलसी काफी ज्यादा आसान लगने वाली है। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। अगर आपके मन में इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल से जुड़े कोई भी सवाल रह गए तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं, आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।